Welcome student, मैं Hrithik Sharma MBBS fourth year student. तो मैं आप सभी स्टूडेंट को इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि जो एक ही नंबर पर जो रैंक है वो कैसे डिसाइड होती है और कैसे बनती है, उसका क्या क्राइटेरिया है, वो सब इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आपने सभी ने देखा होगा कि जो नंबर होते हैं वो सेम रहते हैं, लेकिन जो रैंक है वो डिफरेंट डिफरेंट रहती है। उसका क्राइटेरिया किस प्रकार का है मैं आप सभी स्टूडेंट को इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। और साथ में इस वीडियो में आपको मैं नीट की जो ऑफिशियल आंसर की है वो कब तक आ जाएगी उसकी एक्सपेक्टेड डेट बताने वाला हूँ, और जो नीट का रिजल्ट है 2021 का उसकी भी अपडेट आप सभी स्टूडेंट को इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। मैं आप सभी स्टूडेंट को इस क्राइटेरिया बताने से पहले बता दूं कि पहले क्या होता था कि जो रैंक है वो डिसाइड की जाती थी सिर्फ एज फैक्टर पे डिसाइड की जाती थी। जिसकी एज ज़्यादा होती थी उसको रैंक ऊपर कर दी जाती थी, जिसकी एज कम होती थी उसको नीचे वाली रैंक दी जाती थी। लेकिन अब एनटीए ने जो रूल है वो बदल दिया और कुछ नए रूल है वो ऐड कर दिए गए हैं। उन रूलों को मैं इस वीडियो में बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। पहला है, जिस भी स्टूडेंट के यदि सेम मार्क्स आ रहे हैं उस पर रैंक कैसे डिसाइड होगी। पहला रूल है उस स्टूडेंट के बायोलॉजी में मार्क्स है वो सबसे ज़्यादा होने चाहिए। इसमें लिख रखा है कि candidate who have obtain a higher score in biology NEET 2021 will be considered first over than a candidate other candidate. जिस भी स्टूडेंट के सेम मार्क्स आ रहे हो तो सबसे पहले उसकी रैंक डिसाइड करी जाएगी उसके बायोलॉजी के मार्क्स पर। माना कि सपोज करो कि किसी स्टूडेंट के बायोलॉजी के मार्क्स भी उसके समान हो जाते हैं तो उसके बाद क्या क्या करेंगे। तो सेकंड रूल आता है कि उसके केमिस्ट्री के मार्क्स हैं वो देखी जाएंगे कि किसके केमिस्ट्री में मार्क अधिक है। इसमें लगे candidate with a higher score in chemistry will be ranked higher than other. जिस भी स्टूडेंट के केमिस्ट्री में मार्क्स अधिक होगी उसकी रैंक है वो ऊपर कर दी जाएगी। सपोज करो इतने सारे स्टूडेंट हैं, लाखों स्टूडेंट बैठते हैं, जिसमें से केमिस्ट्री मार्क्स भी वो समान निकल सकते हैं, बायोलॉजी की निकल के तो केमिस्ट्री भी निकल सकते हैं समान। अब उसके बाद तीसरा नया रूल आता है इसके अंदर कि किसने सबसे कम जो गलत है वो क्वेश्चन किए गए हैं। तो तीसरी पॉलिसी में ये लिख रखा है कि candidate with the least number of incorrect answer in the all subject including physics, chemistry, biology, उसको जो रैंक है उससे ऊपर रखी जाती है। अब माना कि बायोलॉजी में भी समान, केमिस्ट्री में भी समान और जो गलत किए क्वेश्चन भी समान है, तो लास्ट उसके बाद उसकी जो की जाती है लास्ट वो है रूल है, उसके बाद एज डिसाइड की जाएगी। पहले सिर्फ एज डिसाइड की जाती थी, अब की बात तीन रूल तो वो दे दिए और लास्ट में एज भी देखी जाएगी कि candidate who are older in age will be given preference over the younger one. यानी जो ओल्ड हो गया मतलब जिसकी एज अधिक है उसको ऊपर वाली रैंक दी जाएगी और जिसकी जो नया नया है और उसकी रैंक है वो पीछे रखा जाएगा। तो ये रैंक है ऐसी डिसाइड की जाती है। पहले मैंने आपको बताया कि सिर्फ रैंक है सिर्फ एज फैक्टर पे डिसाइड की जाती थी, अब एज के साथ साथ भी कुछ रूल है वो ऐड कर दिए गए हैं और चारों रूल मैंने आप सभी स्टूडेंट को बता दिए हैं। मैं आप सभी स्टूडेंट को बता दूं कि जो आंसर की है जो थर्टीन अक्टूबर थर्टीन अक्टूबर 2021 तक आ सकती है। कल तक एक्सपेक्टेड है, हो सकता है कल तक आ जाए, क्योंकि थर्टी अक्टूबर तक वो आपको वो दे रखा है क्या करेक्शन का दे रखा है आपके फ़ेज़ सेकंड और फ़र्स्ट फ़ेज़ का, जो भी आपको करेक्शन करनी हो, मिस्टेक हो गई हो, उसमें कोई भी करेक्शन करना हो कर सकते हो। उस पर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दी है, आप जाके देख सकते हो, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा साथ में। और जो रिजल्ट की बात करें, जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट है सोलह अक्टूबर के बाद ही आ सकता है, या शायद सोलह अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन को भी आ सकता है, हो सकता है, एक्सपेक्टेड है। अभी कोई भी पब्लिक नोटिस जारी नहीं किया गया है एनटीए ने, जैसे कोई एनटीए पब्लिक कर देगी नोटिस मैं आप सभी स्टूडेंट को बता दूंगा। लेकिन आपको जो कल नीट का जो भी एनटीए ने जो पब्लिक नोटिस जारी किया उसको एक बार फिर से पढ़ लेना, क्योंकि इस बार जो रिजल्ट आने वाला है वो आपकी ईमेल आईडी है उस पर आने वाला है, ओएमआर शीट आपकी ईमेल आईडी पर आने वाला है। तो आप अपनी ईमेल आईडी है वो एक बार जांच कर लें, क्योंकि ईमेल आईडी एक बार गलत होगी तो आपका स्कोर कार्ड है वो नहीं आएगा। तो एक बार आप देख लें फर्स्ट और सेकंड फेज के जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें कोई भी गलती हुई है या नहीं हुई, क्योंकि बाद में आपके ऊपर आपको ही ऊपर जो है मुश्किल आने वाली है, तो आप उसे करेक्शन कर लें। तो आज के लिए इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो। ये वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी रिलेटेड वीडियो आपको समय समय पर प्राप्त हो। जय हिंद, धन्यवाद दोस्तों।